बैचन्दा के सिट के माध्यम से एक इतिहास बताते हैं अरे गोरक के अवतारी जाहर वीर की कथा सुनाते हैं लेक राज की ढोलक संग तुरसन नकारा बजाते हैं अरे हंस राज भी बाजे पर आज अपने हाथ दिखाते हैं बोल गुरुगो रखनात की बोल जाहर बाबा की बोल गूगा मेड़ी दरवार की प्रेमी भक्तो चन्दा के सिट के माध्यम से मैं पंडित रामोतार सर्मा आज आपको जाहर बाबा का बहुत ही मारमे कित्या सुना रहा हूँ जनम से समाधी तक भाग नम्मर दो इसके सिट में आप सुनेंगे इसके लेखक हैं स्री रादे स्यामजी जो बहुत ही मारमिक भजन लिखते हैं जाहर बाबा के और इसकी कथा यहां से पेश है इसके बाद वे दोनों अर्जुन और सुर्जन जाहर को ताना मारते हैं कि अरे तू भी बोलता है तेरी तो सगाई भी उल्टी हो गई महरवानों ये बाद सुनकर जाहर बाबा घर आते हैं लिला घोडा रास्ते में उनको सारा हल बता देता है के ताकी नाग और नर सिंग पांडे को राजा संजा सिंग के दरबार में भेज़ दो तो किस ब्रकार से वो समझाता है और क्या होता है सारा ब्रकांग इस बज़न के माजन से अरे भूडों मैं तो खेलें गैंद बाचल को राज कुमार खेलते खेलते जोडों से हुई तकरार भूडों में तो खेलें गैंद बाचल को राज कुमार खेलते खेलते जोडों से हुई तकरार खेलते खेलते जोडों से हुई तकरार शचल को खेलते लोडों में तकरार चाब्टों से heartन्ट़ों Theme जीत हुई जाहर की जोडे हार गए जाहर के जोडे जब ताना मार गए वापस हुगई तेरी वापस हो गई तेरी सगाई बीर बनों बेकार खेलते खेलते जोडों से हुई तकरार खेलते खेलते जोडों से हुई तकरार ताना मार दिया जहर बाबा को अर्जुन और सूजन में ये ताना सुन कर जहर अपने घिर को चल दिता है और क्या जोडों की सुनबानी जहर घर आया लीले घोडे ने जहर को फिर समझाया जोडों की सुनबानी जहर घर आया लीले घोडे ने जहर को समझाया नर सिंगता की बुलवा कर भेजो संजा के द्वार खेलते खेलते जोडों से हुई तकरार खेलते खेलते जोडों से हुई तकरार जहर वीर ने नर सिंग पांडे और ताकी नाग को दरबार में बुला लिया और उन दोनों को संधाने लगे के ताकी नाग और नर सिंग तुम राजा संजा सिंगे राज में जाओ और वहां ताकी नाग तो संत बन कर स्रियल के बाग में बैठेगा और तुम सारे नगर में दोंडी पीट दीजे कैसे नर सिंग और ताकी जाहर ने लिये बुला उन दोनों को जाहर ने दिया हुक्म सुना नर सिंग और ताकी जाहर ने लिये बुला उन दोनों को जाहर ने दिया हुक्म सुना ताखी बनेगा संत वहाँ और तुम तो करो परचार खेलते खेलते जोडों से हुई तकरार भुरंत में जा हुआ तया करो हे नाथ मैं तेरा पुजारी हूँ राम जीत गुरु चर्णों का आभारी हूँ तया करो हे नाथ मैं तेरा पुजारी हूँ राम जीत गुरु चर्णों का आभारी हूँ रादे स्याम गुगा बाबा का अरे रादे स्याम गुगा बाबा का सदा करो परचार खेलते खेलते जोडों से हुई तकरार खेलते खेलते जोडों से हुई तकरार भुडों में तो खेले गैंद बाचल को राज कुमार खेलते खेलते जोडों से हुई तकरार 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 प्रेमी मक्तो इसके बाद जहर बाबा कहने से ताखी नाग वे नर्सिंग महां जाते हैं दाखी नाग सादू संत का रूप धारन करता है और नर्सिंग सिरियल के राजा संजा सिंग के राज में ये डोंडी पीटता है के राणी सिरियल के बाग में बड़ा नामी संत आया हुआ है और जो भी उसका दर्सन करेगा उसके सारे कश्च दूर हो जाएंगे ये बात जब रानी सिरियल ने उस डॉंडी पीटने वाले के मूर से सुनी तो सक्षियों के साथ बाग में जाती है ताखी नाग मोगा पाकर उसको डस लेता है बाकी हवाला इस बात के द्वारा उधर नर्सिंग पाणने ने ये भी बताया के जहार के संग में अगर सिरियल की शादी हो जाएगी तो वह बच जाएगी अते हैं शादी का महूरत निकलवाया गया और क्या हुआ आईए सुनाते हैं किस बज़न की माद जमते बोल बाबा जहार वीर की अरे जी नर्सिंग सहर में मुनादी करे जाए अरे बागों में आए सन्यासी नर्सिंग ने अपने गले में डोल डाला हुआ है सारे राज में डोल पीट रहा है के सुनो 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 सिरिल रानी के बाग में एक बहुत महान संताई हैं कैसे नर्सिंग की सुनवानी सिरिल सक्षियों के घर आई आरे सक्षी सहेली साख में लेकर बागों में वो धाई ए जी ताखिने मारो सिरिल के ऐसो डंक बागों में आए सन्या सि ताखिनाग में जो महत्मा के भेस में था मेरे महरवानों अपना रूप धारन करके और रानी सिरिल को डश लिया हाँ हाँ पार मच गया सारे सहर में सारा नगर बाची तरफ दोड़ पड़ा और क्या सारे सपेरों को बुलाया गया जहर तारने के लिए लेकिन किसी की भी पार नहीं मसाई क्योंकि वो तो जहर बाबा की माया थी कैसे सारे सहर में मची दुहाई सिरियल नागे ने खाई अरे बड़े बड़े वहाँ आए सपेरे न किसी की पार बसाई सपेरों ने खुब दीन बजाई लेकिन जहर बाबा की माया के आगे किसी की एक न चली कैसे सारे सहर में मची दुहाई सिरियल नागे ने खाई अरे बड़े बड़े वहाँ आए सपेरे न किसी की पार बसाई तेरे नर्शिंग ने मांगो है जे वरदान बागो में आए सन्यासी रहे नर्शिंग सहर में मुनादी करे जाए बागो में आए सन्यासी तीन बचन भरवा लिये हैं राजा संजा से पहले बचन में ही जाहर बाबा और सिरियल की सगाई मांगी है और क्या अरे पहले वर में जाहर और सिरियल की लई सगाई और दूसरे वर में लगन पहुचाने की हामी भर लई तूजे वर में लगन पहुचाने की हामी भरवाई पर पहले वर में जाहर और सिरियल की लई सगाई आदू जे वर में लगन पहुचाने की हामी भरवाई ए जी जाय के नर सिंग ने लगन दई पहुचाए बागों में आए सन्यासी दे जा के नर सिंग ने लगन दई पहुचाए बागों में आए सन्यासी बाबा जाहर की शाधी का दिन निस्चित हो गया क्या खागुन बदी नुमी का दिन वो शुक दिन मंगलवार का दिन आज किस प्रकार से नरसिंग पांड़े जाते हैं और क्या अरे भागुन बदी है नुमी को दिन व्या को दियो बताई शाबस अरे मंगलवार को दिन वीरा दे स्यामन दियो लिखवाई अरे भागुन बदी है नुमी को दिन व्या को दियो बताई अरे मंगलवार को दिन वीरा दे स्यामन दियो लिखवाई तेरे बारात की निकासी दई करवाई बागों में आए सन्यासी रे नर सिंग सहर में मुनादी करे जाए बागों में आए सन्यासी बोल शंकर भगवान की बोल गुरु बोरकनात की बोल जाहर बाबा की प्रेमी भगतो आज बड़ा खुची का मौका है बड़ा खुची का समय है जाहर बाबा घ्रानी स्टिरियल के दरबार पे बनने के रूप में तयार हो रहे हैं बारात सज रही है बेंड बाजे बज रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है आज दद्रेडा नकरी में चाचित आये गड़ पडोसन सारी मिलकर किस प्रकार से बनना गाची हैं और क्या कहती हैं आए सुनाते हैं इस बजन के माध्यम से अरे चलते लोग पकड़ियों औरी बनना भागयों ही जाये जहर भागयों ही जाये चलते लोग पकड़ियों हो री दूला भागयों ही जाये जहर भागयों ही जाये सबसे आगे जुरुबो रखनाथ अपने चोदे सोचेलों को लेकर हैं और उसके बाद नर्सिंग पांडे भजू रतना और क्या बो रखनाथ अपने जो साथ में चाला नर्सिंग भजू रतना आला चोदे सोचेला संग मेरी बनना भागयों ही जाये बाबा भागयों ही जाये चलते लोग पकड़ी औरी बनना भागयों ही जाये जार भागयों ही जाये राजा संजा सिंग के दो रहा है किस पकार से पहुँच गए है शाबाज संजा सिंग के पहुँच गए है जारे और एक गुरु को रखके दे दे नारे त्वारे की सोभा है न्याहारी बनना भागयों ही जाये जार भागयों ही जाये सलते लोग पकड़ियों री बनना भागयों ही जाये जार भागयों ही जाये क्या बात है हो कुआ पूजी कर जब वो चाला गोड़े पे चड़ गया हाथ में भाला रूप है जग से न्याहारोरी बनना भागयों ही जाये जार भागयों ही जाये चलते लोग पकड़ियों हो री बनना भागयों ही जाये जार भागयों ही जाये बारोठी कन्यादान हुआ था फेरे फिरे परवात हुआ था फेरे डाले परवात हुआ था बिदा करी आय हाय बिदा की कर दई जहारी री देखो भागयों ही जाये चलते लोग पकड़ियों हो री बनना भागयों ही जाये राधे साम निकले ख निराला हंस राज भी हुआ है मत वाला राधे साम निकले लेक निराला हंस राज आज हुआ मत वाला रामोतार चंदा कैस्ट में देखो गाके सुनाये कैसो गाके सुनाये चलते लोग पकड़ियों हो री बनना भागयों ही जाये जाहर भागों ही जाये जाहर भागों ही जाये बस्ता चिदर बार की प्रेमी वक्तो जिस्ता में बाबा जाहर वीर संजा सिंग के लाड़ ली सिरियल को व्या करके अपने नगर में वापस आते हैं माता बाचल खुशी से फूली नहीं समाती हैं रानी सिरियल दोले में दुलहन के रूप में बैठी है माता बाचल अगर प्रोसनों के साथ दोले से अपनी वहु को उतारती हैं और आगे का हाल इस वजन के माध्यम से बोल सांचे दरबार की के महलों हैं खुशीया मनाई आग सारे दद्रेवा नगर में खुशी का माहूल है माता बाचल अपने मन में बड़ी प्रसन है और कैसे महलों में खुशीया मनाई दोलन आई बाचल के लाला की सारे नगर में खुश्या मनाई जा रही हैं गरीबाँ को माता बाचल दान कर रही हैं सक्षिया मंगलगा रही हैं और कैसे माता बाचल खुशीर मनावे सक्षिया मंगलगा रही हैं आई बाचल के लाला की महलों में खुशिया मनाई दोलने में आई बाचल के लाला की रानी स्क्रियल चांस मुखडा माता बाचल ने कारोटी का लगा दियो काउकी नजर ना लग जाएं कैसे हाथों में कंग नारे लगे रही मेहंदी ओ आँख में सुर मारे माते पे बैंदी मुतियन की हाई हाई रे मुतियन की हाँ हाँ मुतियन की मान भर आई दोलने आई बाचल के लालागी महलों में खुसिया मनाई दोलने आई बाचल के लालागी सारा सहर रानिस्त्रियल को देखने के लिए उमण पड़ा है महले की अगड़ पड़ोसन चाचिता इबुआ भान जी सारी ही आई है और कैसे दोले से जब दोलने उतारी ओ आए सहर के नर और नारी आँ डोले से रे जब दोलने उतारी आए सहर के नर और नारी आई हैं आँ हाँ आई हैं चाचिरे ताई दोलने आई बाचल के लालागी महलों में खुसिया मनाई दोलने आई बाच चल के लाला की क्या बात है प्रेमी बखतों की सकी सहेली सब घरिया में ओ दुलहन का रे मुख देख के जा में सकी सहेली सब घरिया में दुलहन का मुख देख के जा में मेरा देशा मुने कलम चलाई दुलहने आई बाचल के लाला की प्रेमी भक्तो सावन का महिना है राने सिरियल बाचल माता के तास जाती है और बाचल माता से चीज जूलने के लिए कहती है तो माता बाचल सारे नगर में घूमती है अपनी सक्यों को बताती है कि कल हमारी बहु सिरियल जूला जूलने के लिए बाग में जाएगी प्रेमी भक्तो जब ये बाच माता बाचल की छोटी बहन काचल ने सुनी तो उसके तन बदन में आग निकल गई और इस बाद को महलों में जाकर वो अपने दोनों बेटे अरजुन और सरजुन को बताती है कि कल सिरियल बागों में ती जूलने के लिए जाएगी सो तुम उससे पहले जाकर के बाग के हटक लगा देना और उसको जूलने मत देना क्या कहती है आईए सारा हाल इस मजन के मात जमते अर लगो है महीना सामन मास को जी लगो है महीना सामन मास को जी हे जी कोई सीरियल हम बै कोई सीरियल बाचल ढिंग आए लगो है महीना सामन मास को जी रे में जी में रे में जी में बर कादे हो रहा है रिम जिम बर का मया मेरी हो रही जी ए जी कोई बागो में हाँ कोई बागो में धुला दो डर वाए लगो है महीना सामन मास को जी जी कोई सामन मास कोई बागो में बागो में बागो में जी और सकी सहेली सब जुला जूलती जी सकी सहेली जुला में जूलती जी ए जी कोई लंबे लंबे हाँ हाँ कोई लंबे लंबे जोटा रही खाए लगो है महीना सामन मास कोई देख के मनवां अम्मा में रो तरस्त रहयो जी ए देख के मनवां अम्मा में रो कर रहयो जी ए जी कोई सखियां हाँ कोई सखियां संग जुलू जाए लगो है महीना सामन मास कोई और रामो जाए लगो है सार देखो कैसिट में तो गावते जी ए जी राद स्याम की हाँ हाँ राद स्याम की बाबा करते साहाए लगो है महीना सामन मास कोई ए रे कोई सीरियल हम बै कोई सीरियल बाचल धिंगे जाए लगो है महीना सामन मास कोई सामन मास कोई प्रेमी भटो श्रियल अपनी सक्यों के सन बाग में ती जूलने के लिए जाती है और जब बाग के दरवाजे पर पहुंचती है तो वहाँ देख की है के अरजन और सुर्जन बाग के द्वार का ताला लगाये हुए खड़े हैं अरजन सुर्जन से सीरियल बाग का ताला खोलने के लिए कहती है लेकिन वे दोनों सिरियल से लड़ने जगरने लगते हैं तक्रार करने लगते हैं कहते हैं कि इस बाग में आधा इस्सा हमारा भी है और सिरियल को बाग में तीज नहीं जुलने देते हैं बाकी हवाला इस भजन के माद जम से आपकी सेवा में अरे सामन लगो महीना आए खुस है रई सिरियल भारी सामन लगो महीना आए खुस है रई सिरियल भारी सिरियल की बात सुन बाचल सक्खियों के द्वार आई चले अरे सिरियल तीज जोलने जाए तुम करो चलन की चाई सामन लगो महीना आए खुस है रई सिरियल भारी कितनी सुन का छले जल गई अनसन पाटी ले पड़ गई सोप भवन मेरे लेटी जाए जैसे लगी आए बे मारी सामन लगो महीना आए खुस है रई सिरियल भारी काचल अपने दोनों पुत्रों अपने जोडे से हर्दुन और पुर्जम से क्याते से काचल चोडे से कहती रो रो कर हाल सुनाती सिरियल तीजी जोलने जाए खुसा मुझ को है ये भारी सामन लगो महीना आए खुस है रई सिरियल भारी तुम बाग नो लखे जाओ भाटक पे ताला लगाओ तुम बाग नो लखे जाओ भाटक पे ताला लगाओ जोरे पहरे जार देओ बैठाए बागों की करो रखवारी सामन लगो महीना आए खुस है रई सिरियल भारी जोडे बागों में आए दिया ताला तुरत लगाए जोरे बागों में आए दिया ताला तुरत लगाए रधे साम कहे समझाए वो कर रहे पहरे दारी सामन लगो महीना आए खुस है रई सिरियल भारी बल सांचे दरबार की बल गूगा मेरी दरबार की प्रेमी भक्तो रानिश सिरियल निरास मन से दरबारों में वापस आजाती है माता बाचल को सभी हाल बताती है माता बाचल कहती है केहे सिरियल ये सब घटना तुम जहर वीर से जहर से मत कहना सेमी मक्तो उधर महलों में जहर बाबा को प्यास लगती है और वे रानिश सिरियल से पानी मांगते है उधर रानिश सिरियल जहर के लिए पानी लेने जाती है राश्ते में अरजुन और सुर्जन सिरियल को घेर लेते है और रानिश सिरियल उनको चकमा देकर छल से वापस महलों में आती है जहर को सारा हाल बताती है गुष्टे में बाबा जहर वीर उनके पास जाते है और उनसे किस प्रकार से जंग होता है किस प्रकार से लड़ाई होती है वहाँ लड़ाई में वे दोनों मारे जाते हैं आगे का हवाला इस भजन के माध्यन से जहर वीर को प्यास लगी हो अरे जहर वीर को प्यास लगी जल्दी पानी मंगवावेर सिर्यल पानी लावेर लावे पानी लावे जहर वीर को प्यास लगी जल्दी पानी मंगवावेर सिर्यल पानी लावे सिरियल पानी लावे रे लावे पानी लावे रास्ते में वो दोनों पापी अर्जुन और सुर्जन रानी सिरियल को खड़ी मिलते हैं कैसे सिरियल पानी को धाई जोडों ने घेरी भाई सिरियल से वचन उचारे दोनों उसको समझारे एक लाजा हर मर जावे फिर को तेरा साथ निभावे दो भाई हम मा जाए एक मर दूजा साथ निभाए ओ बाथ मारी मानो सिरियल नहीं तो फिर पचताए सिरियल पानी लाए सिरियल पानी लाए रिलाए पानी लाए सिरियल पानी लाए छल से सिरियल घर आई जाहर पेरो वेजाई जाहर को गुसा आई कर में तलवार उठाई वो तालों के जा पहुचा जोडों को जाके दबोचा जोडों से करी लडाई उनका दिया सी सुडाई हो सी स्काट दोनों का जाहर वापस घर को आवे सिरियल पानी लाए जाहर बाचल धिंग आया और सारा हाल सुनाया बाचल जाहर से कहती और सारी कथा सुनाती तूने तो जुलम गुजारे मेरी बेहन के जाए मारे तू जरा शरम नहीं लाया मेरी बेहन का नाम मिटाया तेरा मुन नहीं देखोंगी रे घर में तू मत रहवे सिरियल पानी लावे माता बाचल ले जाहर को बहुत अच्छा बुरा कहा और कहा अरे जाहर तूने मेरी बेहन का वन्स मिटा दिया है तूने बहुत बुरा किया है जाहर और अब मैं तेरी शकल भी नहीं देखना चाहती मेरे महरबानो बाबा जाहर ने वहीं से अपना घोडा मोड लिया और सिरियल को रोता हुआ छोड दिया कैसे जाहर ने घोडा मोडा सिरियल कोरे रोता छोडा लईबन की सुरत लगाई ना मुण कर देखा भाई मेरा राम राय घर याना है गुन का भरा खजाना गायरा मोतार ये गाना हुआ हन्स राज दीवाना राद सेम करता है कविता लिखना ना तुझे आवे सिरियल पानी लावे और जहर वीर का प्यास लगी रे हो जहर वीर का प्यास लगी जलदी पानी मंग वहवे प्रेमी भक्तो माता बाचल ताना मारती है रे जहर अरे जहर तुने इस नगरी में मुझको बोलने लैक नहीं छोड़ा पापी तुने मेरी बेहन की को खुजारती है अपनी मा के ताने सुनके अपनी मा की बात सुनकर जहर लीले घोड़े पर घर से निकल जाते हैं और रास्ते में राने सिरियल मिलती है हे स्वामी इस नगर में मैं किसके साहरे जीएंगी हाथ जोड़ कर पैर पकर लेती है राने सिरियल जहर कहते हैं कि राने तुम चिंता मत करो मैं तुम से मिलने के लिए रोज रात को आया करूँगा लेकिन एक बात का वायदा करो क्या स्वामी कि इस बात का पता किसी को न चलने पाए और बाकी का हवाला इस बजन के माध्यम से अरे माता के सुन वचन कटी ले चल दिया जाहर घर से वापस ना किया घोड़ा राहमी कूरोता छोडा हो होया बनवाशी आरे सिरियल रोवे रुधन मचावे बाचल के धिंग आई तोन हुई तक सीर पिया से जोवन को दिये खंदाई बाली उमर मेरी एरी री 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 बाली उमर मेरी चड़ती जवानी पियबिन कैसे कटेगी कैसे सबर करूं मैं कैसे धीर धरूं माता बाचल के पैर पकड़ लिये है मां मेरे पती ने ऐसा कौन सा खोट किया है मां जो आज उनको आपने ताना मार कर बन में भेज दिया कैसे माता बाचल केती है के बहु मेरी बाच सुनो अरजन सरजन रिरी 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 अरजन सरजन दोनों हमारे वहने जुलम बुजारे जराना क्याहल करो क्यों वहां नेरी काम करो मेरो मन है ओदासी कहने लगी बहु तेरे पती ने मेरी बहन के दोनों लाल मार दिये हैं कैसे बारे बरस जब बीत गए जाहर कोबन में भाई सिरियल की जब याद आई धरती ते अरज लगाई खेदरती माता आज बारे बरस बीत बे हैं मुझे आज रानी सिरियल की आदार यह कैसे आज्याह दे देरी माता मुझे को मैं दद रेडे को जाऊं जहां पर सिरियल नारी के रोवे है अतिभारी हो कहूं लगाना ले फांची रे आग्या लेकर जाहर चाला जद रेडे को भाई महलों में पहुचा था जहां सिरियल को आवाज लगाई और नित आवे नित जावे महल में सिरियल खुशी मनावे पती को गले लगावे तो मह सिंग आहर बनावे हो जैसे दर्शन की प्यास थी पती के आने पर राने सिरियल बहुत प्रसन होती है हे सामी इन ठीक तो हो क्या क्या कहने लगी पुरंत में क्या हुआ खोलाद पुर है गाहम मेरा और खिचडी पुर मैं बसेरा रहम दीत गुर अपने के दर्शन करू साम सबेरा हंसराज और लेखिराज के सिट मेर साज बजाते है रामों ताहर जगाते जगा कैसा बै सुनाते हो राधे श्याम को सबाशी माता के सुन वचन कटिले सल गया जहर घर से वापस ना किया घोडा रहमी कुरोतात सोड़ा हो हुर्या आज बनवाशी प्रेमी भक्तो जहर बाबा रोजाना रात को रानी सिरियल से मिलने आते हैं अब तो माता बाचल को सिरियल पर सक हो गया क्योंकि सिरियल रोजाना रानी जैसा सिंगार करती थी और माता बाचल के मन में ये था कि तेरा बेटा तो यानि जहर तो बहुत दिन से बन में जा चुका है फिर ये सिंगार किस पर करती है माता बाचल सिरियल पर किस परकार से शक करती है और क्या कहती है अरे सिरियल को सिंगार देख बाचल कर सोच विचार बहू मुए सांच बता सिरियल को सिंगार देख बाचल कर सोच विचार बहू मुए सांच बता बेटा मेरा घर पे नहीं मुझे को सांच बता दे तू पर किस पे पहनी हरी हरी चुड़िया किस पे बिंदा लगावे तू किस पे मुतियन मांग भरे और किस पे करे सिंगार बहू मुए सांच बता सिरियल को सिंगार देख बाचल करे सोच विचार बहू मौह सांच बता ये बहू जब यहां जाहर नहीं है तू रोज किस पर सिंगार करती है क्या कहने लगी लानी सिरियल अरे सिरियल कहती बाचल से सुन लो तुम सांचल प्यारी नित आवे नित जाए लाल तेरा तुमें साच में बतलारी बाचल कहती सिरियल से हाँ बाचल कहती सिरियल से तू बनी है अतल छिनार बहू मौह बतलारी सिरियल का सिंगार देख बाचल करे सोच विचार बहू मौह बतलारी मैं आपको आज रात को तुम्हारा बेटा दिखला दूँ ही कैसे जाहर आए महलों में खेले हैं वो चोपड सारी बहुर हुआ उठ चाल पड़े जड लिले की वो असवारी शिरियल बाचल को दिखलावे वो जाते बलम हमारgeon देख सासुल प्यारी सिरियल का सिंगार देख बाचल करे सोच विचार बहु मोह बतलारी मेरे महरमानों माता बाचल को दिखला दिया रानी सिरियल ने यह मा देख लीले घोडे पर चड़कर वो मेरे पती जा रहे हैं यानि तुमारे बेटे जा रहे हैं माता बाचल पीछे से जहार को अवाज लगाती है जहार ने मुड कर नहीं देखा और धरती माता में समा गई और माता बाचल को वे स्रियल रानी को रोता बिलता हुआ छोड़ गए क्या बताया अंत में बाचल आई पीछे से जाहर को रही आवाज लगा जाहर नेना मुड़ कर देखा धर्ती में वो गया समा रादे साम तो लिखे कवीता नहीं लिखन का ग्यान उमर दिन की बारी सिरियल का सिंगार देख बाचल करे सोच विचार बहू मोह बतलारी सभी प्रेमी भक्तों के सामने बाबा जाहर का इतिहाज पेश किया है संद्या के सित्य माध्यम से और मुझे अम्मीद है कि मेरे सभी संगीत प्रेमी बाबा जाहर के दिवाने बाबा जाहर वीर के भक्त इस बाबा जाहर वीर के इतिहाज को चंदा कैशित के माध्यम से बड़े ही चाव से सुनेंगे बड़े ही प्रेम से सुनेंगे प्रेमी भक्तो बाबा जहरवीर का ये तिहास जनम से और समाधी तक जो भी तुरूटी हो जो भी गलती हो मैं सभी भक्धनों से सभी बड़े बुजरगों से सभी ज्यानियों से हाथ जोड़तर विन्ती मांगता हूँ और सभी भगजन मिले संग में एक जोरदार जेकरा लगाएंगे कैसे बल गुरुगो रखनात की बल शंकर भगवान की बल जाहर बाबा की बल गुगा मेरी दरबार की बल पाचल माता की